Hello everyone, welcome to OOkul India के सबसे अफोर्डेबल लर्निंग प्लेटफॉर्म में आप सभी लोगों का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आइए अपने इस full course on environment by Shankar IAS academy को हम लोग आगे बढ़ाएंगे और अब हम लोग इस कोर्स के, इस बुक के जो लास्ट चैप्टर है यानी कि चैप्टर नंबर 29 जो कि environmental issues and health effects को लेकर बात करता है, इस चैप्टर में हम लोग पहुंच चुके हैं। ठीक है, और चैप्टर जो है उसमें आपको कुछ Environmental Issues के बारे में या environment से होने वाली कुछ हेल्थ इफेक्ट्स के बारे में बताया जाएगा। चैप्टर इंपॉर्टेंट है लेकिन बहुत बड़ा चैप्टर नहीं है, तो इसको मोस्ट प्रोबेबली हम लोग जो है एक ही पार्ट में कंप्लीट कर लेंगे। तो आगे बढ़ने से पहले मैं आप सभी लोगों को एक बार फिर से इस कोर्स के माध्यम से लास्ट टाइम ये फिर से रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि जो लोग इस कोर्स को, इस वीडियो सीरीज़ को फॉलो कर रहे हैं, जिनको ये पसंद आ रही है, वो ज़्यादा से ज़्यादा वीडियोस को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, कलीग्स के साथ, ताकि हमारे इन कोर्सेज का जो फ़ायदा है वो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँच सके। और बाकी जो लोग चैनल पर नए हैं, जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, मैं उन लोगों से भी रिक्वेस्ट करूंगा कि आप लोग चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें, ताकि हमारा जब भी कोई नया वीडियो आएगा, क्योंकि अब ये कोर्स तो पूरा हो रहा है लेकिन इसके आगे और कोर्सेज आएंगे, तो जब भी कोई नया कोर्स स्टार्ट होगा, जब भी कोई नया वीडियो पब्लिश होगा, तो उसका नोटिफिकेशन आप लोगों से मिस ना हो। तो उसके लिए आप लोग जो है बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिए। इस पूरे के पूरे वीडियो सीरीज का जो फुल कोर्स है वो हमारी वेबसाइट पर अवेलेबल है, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। उस लिंक पर जाके आप इस फुल कोर्स में जो है वो एनरोल कर सकते हैं। फुल कोर्स में एनरोल करने के फायदे क्या हैं कि सारे के सारे वीडियोस जो हैं आपको एड फ्री, बिना किसी एडवर्टाइजमेंट वगैरह के मिल जाएंगे। साथ ही साथ आप लोगों को वहां पर चैप्टर वाइज पीडीएफ फॉर्म में नोट्स मिल जाएंगे, जिनको आप डाउनलोड कर सकते हैं अपने लैपटॉप, मोबाइल, पीसी वगैरह में, उसको ऑफलाइन भी आप पढ़ सकते हैं। ठीक है, तो चलिए फिलहाल हम लोग जो है अपना discussion chapter 29 on environmental issues and health effects को स्टार्ट करते हैं। देखिए, सबसे पहले यहां पर हम बात करेंगे Toxicology Effects को लेकर। ठीक है, इसमें एक टर्म दिया गया है इको टॉक्सिकोलॉजी। देखते हैं ये क्या है। Ecotoxicology is a study of the effects of released pollutants on the environment and on the biota that inhabit it. यानी कि जो भी पॉल्यूटेंट्स, ठीक है, जो भी पॉल्यूटेंट्स या जो, अ, कह सकते हैं कि पॉल्यूशन कॉजिंग सब्सटेंसेस होते हैं, उनका environment पर और जो भी biota, it can be plants, it can be animals और ह्यूमंस, जो भी environment में रहते हैं उनके ऊपर क्या असर पड़ रहा है, उसकी स्टडी को बोला जाता है इको टॉक्सिकोलॉजी। ठीक है, इसके बाद एक टर्म है that is R E M, REM. ये टर्म क्या है? It gives an indication of biological damage. ठीक है, कि बायोलॉजिकल डैमेज कितना हो रहा है उसका ये इंडिकेशन देता है। It is an estimate of the amount of radiation of any type which produces the same biological injury in men as that resulting from the absorption of given amount of X-ray radiation और गामा रेडिएशन। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि किसी भी मैन में या किसी भी ह्यूमन में कितना जो है डैमेज हो रहा है, ठीक है, या बायोलॉजिकल इंजरी हो रही है, किसकी वजह से, किसी भी तरीके की रेडिएशन की वजह से हो सकती है, ठीक है। और उसको कंपेयर करा जा रहा है एक given amount of x ray की रेडिएशन से या गामा की रेडिएशन से। तो उससे अगर हम कंपेयर करते हैं कि किसी भी टाइप की रेडिएशन से मैन में या ह्यूमंस में कितनी बायोलॉजिकल इंजरी हो रही है as compare to the given amount of x-ray radiation या फिर गामा रेडिएशन के एब्जॉर्प्शन से, उसको बोला जाता है रेम, ठीक है। इसके बाद टर्म है आयोडीन 131। अब देखते हैं ये क्या है। आयोडीन 131 जो है वो न्यूक्लियर टेस्ट जो होते हैं, यानी कि जो हमारे परमाणु परीक्षण होते हैं उनके द्वारा प्रोड्यूस होता है। इज पास्ड टू वेजिटेशन, इसको वेजिटेशन में ये पास हो जाता है, ठीक है। And appears in milk of the cattle that consumes the contaminated vegetation. और जब कोई भी कैटल वगैरह होता है, ठीक है, जब वो इस कंटेमिनेटेड वेजिटेशन को क्या करता है, कंज्यूम करता है, तो ये उसके मिल्क में, उसके दूध में भी आ जाता है और उसके बाद फिर वहां से ये ह्यूमंस तक भी आ सकता है, ठीक है। आयोडीन 131 जो है वो सीरियस डैमेज करता है किसको, जो हमारा थायराइड ग्लैंड होता है उसको, स्पेशली अमंग the children, यानी कि बच्चों के बीच में ये ज्यादा जो है वो क्या करता है, नुकसान पहुंचाता है। About 99% of the long term radioactivity from either strontium और radium taken into the human body is found in the bones, ठीक है। स्ट्रॉन्टियम और रेडियम जो है ये दो रेडियो एक्टिव सब्सटेंसेस हैं, इनमें से जो लॉन्ग टर्म की रेडियो एक्टिविटी निकलती है, ठीक है, और जो ह्यूमन बॉडी में, मतलब जितनी ह्यूमन बॉडी में एक्यूमुलेट होती है उसका 99% कहां पर पाया जाता है, जो हड्डियां होती हैं, जो बोन्स होती हैं, उनमें पाया जाता है, ठीक है। इसके बाद आ जाता है Lead. Lead जो है एक काफी टॉक्सिक सब्सटेंस है प्लांट्स के लिए भी और एनिमल्स के लिए भी, इंक्लूडिंग मैन, यानी कि ह्यूमंस है, ठीक है। मैन मतलब सिर्फ आदमी नहीं है, औरत को भी होगा, है ना, मतलब ह्यूमंस, ठीक है। Lead जनरली जो है वो चिल्ड्रन को ज्यादा इफेक्ट करता है than adults. Lead poisoning causes a variety of symptoms, इससे काफी ज्यादा सिम्टम्स होते हैं जिसमें लिवर और किडनी का डैमेज होता है, हमारा हीमोग्लोबिन का जो फॉर्मुलेशन है वो कम होता है, मेंटल रिटार्डेशन मतलब हमारी जो मेंटल स्थिति है वो थोड़ा सा कमजोर हो जाती है, फर्टिलिटी और प्रेगनेंसी में भी एबनॉर्मेलिटी आ जाती है। तो ये सारे के सारे क्या है, these are the damages by the lead, ठीक है। इसके बाद symptoms of chronic lead poisoning are of general three general types, ठीक। क्रोनिक Lead पॉइजनिंग मतलब कि लंबे समय से अगर Lead की पॉइजनिंग हो रही है तो उसके सिम्टम्स या लक्षण क्या है। सबसे पहला है गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल ट्रबल्स, ठीक है। गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल मतलब जो आपके पेट संबंधी बीमारियां होती हैं, ठीक है, और ये किन में पाई जाती है, जो इंडस्ट्रियल वर्कर्स होती हैं जिनमें इंटेस्टाइनल स्ट्रेस होता है, ठीक। इसके बाद न्यूरोमस्कुलर इफेक्ट्स है जिसको हम लोग कलेक्टिवली Lead पाल्सी बोलते हैं, और इसमें क्या होगा, इंपेयरमेंट ऑफ मसल मेटाबॉलिज्म, यानी कि मसल वगैरह जो है वो प्रॉपर तरीके से नहीं बनेंगी, जिससे रेसिडुअल पैरालिसिस हो सकता है या फिर मस्कुलर एट्रोफी भी हो सकती है। मस्कुलर एट्रोफी बेसिकली क्या होता है कि जो मसल टिश्यूज होते हैं उनका लॉस हो जाता है और इससे जो मसल्स है वो काफी ज्यादा वीक लगती है, ठीक। इसके बाद सेंट्रल नर्वस सिस्टम में कुछ इफेक्ट्स होते हैं जिसको सीएनएस सिंड्रोम बोला जाता है, panoply of nervous system disorders, जिससे कि डेलीरियम, कन्वर्जन्स, कोमा या फिर डेथ तक हो सकती है। डेलीरियम का मतलब है कि आपकी जो बोलने की या सोचने की जो शक्ति है वो थोड़ा सा प्रभावित होती है, ठीक है। आप सही तरीके से प्रॉपरली थिंक नहीं कर सकते, प्रॉपरली स्पीक नहीं कर सकते। कन्वल्शंस में क्या होता है कि जो मसल्स होती हैं they expand and contract very quickly, ठीक है। तो उससे क्या होता है कि बॉडी की अनकंट्रोल्ड शेकिंग होती है, that is known as convulsions, ठीक है। कोमा में तो आपको पता ही है कि जो मेंटल स्थिति है वो खराब हो जाती है और डेथ इज डेथ। इसके बाद अगला है Mercury. Mercury जो है एक most common and most toxic है वाटर बॉडीज में। पानी में ये किस फॉर्म में पाया जाता है? मोनोमिथाइल Mercury के रूप में। और मोस्ट इंडस्ट्रियल एफ्लुएंट्स में Mercury होता है, मतलब जो भी इंडस्ट्रीज से जो वेस्ट वगैरह निकलता है, ठीक है ना, वो सारा का सारा उसमें ज्यादातर क्या होता है? Mercury होता है। और मिथाइल Mercury जो है वो वेपर कॉज करता है, जिससे फेटल पॉइजनिंग होती है। फेटल मतलब जानलेवा, ठीक है। High levels of mercury in fish stocks have been found mainly in the coastal areas, यानी कि Mercury जो है वो फिश स्टॉक्स में भी पाया जाता है, स्पेशली कोस्टल एरियाज में। मुंबई, कोलकाता, कर्नाटक के करवार या फिर बिहार के नॉर्थ कोयल में some of the severely affected areas जो है वो Mercury से पाए गए हैं। इसके बाद recent popularity of energy efficient compact to fluorescent lamps या फिर जो सी एफ एल्स वगैरह होते हैं, उन्होंने इस कंट्रोवर्सी में एक अलग आयाम जोड़ा है, एक अलग डायमेंशन जोड़ा है, क्योंकि सी एफ एल में भी आपको पता है कि, अ, Mercury वगैरह है, तो जब उनका डिस्पोज वगैरह होता है तब ये Mercury जो है environment में रिलीज हो जाती है, एटमॉस्फेयर में रिलीज हो जाती है। तो इसीलिए इसके जो ऑल्टरनेटिव के तौर पर एलईडी बल्ब वगैरह जो है अब वो ज्यादा प्रचलन में है, ठीक है। और सीएफएल बल्ब का यूज इसीलिए कम कर दिया गया है क्योंकि इसमें Mercury होती है। इसके बाद टॉक्सिसिटी ऑफ Mercury जो है वो बाकी किसी भी और सब्सटेंसेस से काफी ज्यादा है, about 100 times more potent than colchicines, ठीक है। ये जो कॉल्चिसिन्स होते हैं बेसिकली ये एक तरीके की ड्रग होती है, एंटी गाउट ड्रग बोलते हैं इसको, ठीक है ना। एंटी गाउट, गाउट बेसिकली एक टाइप ऑफ अ बोन की डिजीज है, ठीक है। गाउट एक टाइप का आप कह सकते हैं a type of, a type of arthritis, ठीक है। तो उसके, उसको ट्रीट करने के लिए ये ड्रग यूज की जाती है, दैट इज कॉल्चिसिन्स, कॉल्चिसिन्स, ठीक है, कॉल्चिसिन्स इसको बोल सकते हैं। ये एंटी गाउट ड्रग है और इससे भी ज्यादा जो है वो टॉक्सिक होती है Mercury. इसके बाद Fluorine की अगर हम बात करें तो Fluorine जो है वो नेचर में फ्लोराइड के फॉर्म में पाया जाता है, एयर, सॉइल और वाटर में। फ्लोरोसिस जो है वो एक कॉमन प्रॉब्लम है in severe states of the country due to intake of high fluoride content water, ठीक है। यानी कि जिस पानी में Fluorine की मात्रा ज्यादा होती है वहां पर फ्लोरोसिस नाम की एक बीमारी जो है वो जनरली पाई जाती है और ये बहुत ही कॉमन बीमारी है। फ्लोराइड्स की वजह से डेंटल प्रॉब्लम्स होती हैं जिसको डेंटल फ्लोरोसिस बोलते हैं। इसमें जॉइंट्स की स्टिफनेस हो सकती है, पर्टिकुलरली स्पाइनल कॉर्ड स्टिफ होने का मतलब है कि वो जकड़ सी जाएगी, ठीक है ना, जिससे हम्प्ड बैक, हम्प्ड बैक मतलब जैसे कैमल की पीठ में आपने देखा है एक हम्प होता है, ठीक है, जो उसका एक रेस्ड पार्ट सा होता है, उस तरीके का बैक में हो सकता है। इसके बाद बोन्स और जॉइंट्स में जो है पेन हो सकता है एंड लेग्स की जो है वो नीज से आउटवर्ड बेंडिंग हो सकती है, मतलब बाहर की तरफ को बेंड जो है वो नीज बेंड हो सकते हैं। किसकी वजह से होता है? Fluorine की वजह से, ध्यान रखना है। और इसको बोला जाता है नॉक नी syndrome. Cattle में जो है फ्लोराइड इंटेक की वजह से स्टेनिंग, मोटलिंग या एब्रेशन ऑफ टीथ, यानी कि टीथ की प्रॉब्लम इनको हो सकती है, लेमनेस यानी कि लंगड़ापन इनको आ सकता है, और इनका जो मिल्क प्रोडक्शन या जो दुग्ध उत्पादन की क्षमता है उसमें भी कमी आ सकती है। इसके बाद अगला है DDT, ठीक है। DDT को लेकर हम लोग काफी पहले बात भी कर चुके हैं और हमने जो पीछे का चैप्टर था, चैप्टर नंबर 28, वहां पर भी हमने देखा था कि जो हमारे स्टॉकहोम कन्वेंशन में कुछ जो हमारे हार्मफुल केमिकल्स या हजार्डियस केमिकल्स थे उनमें भी DDT का नाम था, ठीक है। और टॉक्सिक पेस्टिसाइड जैसे कि बीएचसी, पीसीबी और DDT etcetera, they are not easily degraded and are long lasting in the environment. तो बेसिकली इसीलिए इनको जो है पीओपी की कैटेगरी में रखा जाता है, that is persistent organic pollutants, ठीक है। और इनकी जो कंसंट्रेशन है वो पानी में बढ़ती है और सॉइल में भी बढ़ती है विद सक्सेसिव एप्लीकेशन, यानी कि जैसे जैसे इनकी एप्लीकेशन बढ़ती जाएगी तो इनकी जो कंसंट्रेशन है वो भी बढ़ती जाती है। DDT को यूज किया जाता था for many year on marshes, जो मार्श एरियाज होते हैं वहां पर मॉस्किटो को कंट्रोल करने के लिए DDT का स्प्रे किया जाता था। DDT जो है has biomagnified from water to fish eating birds and humans, ठीक है। अब पानी में है तो पानी में से क्या होगा, जो फिशेस वगैरह हैं उनके पास आएगी, फिर जो बर्ड्स फिशेस को खाती हैं उनके पास आएंगी, ठीक है, फिर सिमिलरली ह्यूमंस की बॉडी में भी ये पहुंच जाएंगे। DDT से क्या होगा कि एस्ट्रोजन जो फीमेल सेक्स हार्मोन होता है उसकी एक्टिविटी को डिप्रेस करेगा, मतलब उसको ये थोड़ा सा कमजोर बनाएगा, और जो male sex hormone that is your testosterone होता है उसकी भी एक्टिविटी को ये थोड़ा सा डिप्रेस करता है। फिश कैसे मरेंगी वही मैंने आपको बताया, eating of DDT killed insects, ठीक है। जो भी पानी में इंसेक्ट्स वगैरह होंगी जो DDT खाएंगी तो उसकी वजह से वो इंसेक्ट्स मरेंगी, या फिशेस उनको खाएंगी तो फिशेस मरेंगी, ठीक है। अब उसकी वजह से जो फिश मर रही है उनको टर्टल्स खा रहे हैं तो वो मर रहे हैं, तो सो ऑन, ये जो पूरी की पूरी प्रोसेस है ये चलती जाएगी, ठीक। इसके बाद DDT जो है butter fat of the milk में क्या होगा, स्टोर हो जाएगा, डिपॉजिट हो जाएगा। इससे बेसिकली इन्फेंट्स जो है हमारे जो नवजात हैं उनके लिए भी एक खतरा ये है, ठीक है। And result of DDT use is that whole population of predatory birds such as the fist hawk, जिसको ऑस्प्रे बोलते हैं, या फिर detritus feeders as fiddler crab are wiped out. जैसे कि आपको एक चीज याद होगी, जब हमने वल्चर्स को लेकर बात करी थी तो हमने आपको बताया था कि वल्चर्स जो है वो भी इसी वजह से काफी ज्यादा मर रहे हैं कि वो एनिमल्स को खाते थे, है ना, डेड एनिमल्स को, और उनमें बेसिकली क्या होता था, DDT वगैरह होता था, तो उसकी वजह से उनको प्रॉब्लम आ रही थी, ठीक है। इसके बाद बर्ड्स जो है वो DDT से ज्यादा वल्नरेबल है। कैसे? क्योंकि DDT जो है उनके एग शेल फॉर्मेशन में इंटरफेयर करता है by causing a breakdown in steroid hormones which result in fragile eggs, ठीक है। अब ये बर्ड्स को कैसे नुकसान हो रहा है इससे? बर्ड्स को ऐसे नुकसान हो रहा है कि जो इनका एग शेल का फॉर्मेशन होता है उसमें थोड़ा सा इशू आ रहा है। उससे क्या होता है कि जो इनके एग्स हैं उनकी जो बाहर की शेल होता है वो थोड़ा सा कमजोर है, फ्रेजाइल एग्स होते हैं, और जब तक वो एग्स हैच हो पाए, ठीक है, ताकि उनमें से जो यंग वंस है वो निकल पाए, उससे पहले ही वो एग्स क्या होते हैं, ब्रेक हो जाते हैं। तो इसकी वजह से भी बर्ड्स को भी इससे प्रॉब्लम आ रही है। इसके बाद बात कर लेते हैं Lead इन पेंट्स की। Lead की इन जनरल तो हमने बात कर ली है। अब हाउस होल्ड वगैरह में जो पेंटिंग वगैरह होती है, ठीक है, जो दीवारों में आपके घरों में पेंटिंग होती है उसमें Lead का इस्तेमाल होता है, तो इसकी वजह से देखते हैं क्या नुकसान हो रहा है। मॉडर्न हाउसेज जो है they are full of harmful chemicals, one of them is lead present in paints, ठीक। Though several countries have banned the use of this substance, India is yet to do so, that which is why paint makers use them. तो काफी सारे देशों ने तो इसको बैन कर दिया है, लेकिन इंडिया में अभी तक ये बैन पूरी तरीके से नहीं हुआ है, इसीलिए जो पेंट बनाने वाले हैं वो इसका यूज अभी भी कर रहे हैं। इसके बाद ह्यूमन बॉडी जो है वो Lead को प्रोसेस करने के लिए डिजाइन नहीं हुई है। यंग चिल्ड्रन जो है they are particularly vulnerable to lead as it can damage the central nervous system and the brain. जो उनका सेंट्रल नर्वस सिस्टम है और जो ब्रेन है ये उसको डैमेज कर सकता है। अगर Lead इतना ही ज्यादा पॉइजनस है तो why the paint makers continue to use it, तो पेंट बनाने वाले इसको यूज क्यों कर रहे हैं? इसका जवाब यहां पर यह दिया गया है कि जो Lead के सब्सटीट्यूट है उससे क्या होगा कि एक तो कॉस्ट बढ़ जाएगी और दूसरा पेंट की जो परफॉर्मेंस है वो भी कम हो जाएगी। तो जब तक इसको पूरी तरीके से बैन नहीं किया जाता पेंट मेकर्स इसको यूज करना बंद नहीं करेंगे। इसके बाद अगला है Transfats. Transfats क्या होता है देखिए, Transfats are formed during the process of addition of hydrogen atoms to oils. जब ऑयल्स में हाइड्रोजन एटम्स की एडिशन होती है या जिसको हाइड्रोजनेशन की प्रोसेस बोलते हैं, उस दौरान इसमें Transfats ऐड होते हैं, ठीक है। और इस प्रोसेस को इंडस्ट्रीज इसलिए प्रेफर करती हैं क्योंकि इसकी वजह से जो ऑयल है वो रेंसिड टर्न नहीं होता, मतलब ऑयल में जो है खराबी नहीं होती और उसकी जो शेल, शेल्फ लाइफ है वो ज्यादा लंबी बनी रहती है। जैसे कि आपने एग्जाम्पल के तौर पर देखा होगा कि जो वनस्पति होता है उसमें ट्रांस फैटी एसिड्स का यूज किया जाता है, ठीक। अब ये जो Transfats हैं they are associated with a host of serious health problems. इनसे काफी ज्यादा हेल्थ प्रॉब्लम्स होती है, डायबिटीज भी हो सकता है, हार्ट डिजीज भी हो सकती है और कैंसर तक भी हो सकता है, ठीक है। इसके बाद हेल्थ मिनिस्ट्री जो है वो 2000 आउट में एक नोटिफिकेशन के साथ सामने आती है कि जिसमें फूड, जो भी आपका फूड होगा उसमें जो लेबलिंग होगी उसमें Transfats को भी मेंशन किया जाएगा। तो आपकी डेट में अगर आप कुछ भी इस तरीके का खाते हैं, ठीक है, स्पेसिफिकली अगर मैं बात करूं जैसे ऑयल है, रिफाइंड है, घी है, तो आप उसमें देखिएगा, खाने से पहले उसके पैकेट में जरूर देखिएगा कि उसमें Transfats की जो मात्रा है वो लिखी जाती है, ठीक है। इसके बाद जो जंक फूड आजकल की जो यंग जनरेशन खाना काफी पसंद करती है उसमें भी काफी ज्यादा Transfats, सॉल्ट और शुगर होता है। जंक फूड से हमें कोई भी न्यूट्रिशन नहीं मिलता, देखिए साफ साफ बुक में भी लिखा गया है, लेकिन फिर भी काफी सारे लोग खाते हैं, ठीक है। मतलब खाना एकदम बिल्कुल भी आप नहीं खाएं ऐसा भी पॉसिबल नहीं है, लेकिन जितना हो सकता है उसको उतना कम करने की कोशिश करें, ठीक है। In fact getting addicted to it making the young vulnerable to hypertension, heart disease, diabetes and obesity. तो जो हमारी यंग जनरेशन है जो इससे क्या हो रही है, एडिक्ट होती जा रही है, इसकी आदी होती जा रही है, किसकी, जंक फूड की, उनसे हाइपरटेंशन हो रहा है, उनको हार्ट डिजीजेस हो रही हैं, डायबिटीज भी हो रही है और ओबेसिटी जो मोटापा है वो भी इससे काफी बढ़ रहा है। इसके बाद जो एनर्जी ड्रिंक्स होती हैं, ठीक है, एनर्जी ड्रिंक्स में हाई कैफीन होता है, इससे भी कुछ नुकसान है। अब देखिए ये क्या है, energy drinks are in controversy because of its high caffeine content. इनमें काफी ज्यादा कैफीन की मात्रा पाई जाती है। Most of these brands have up to 320 ppm of caffeine in them. 320 ppm मतलब 320 पार्ट्स पर मिलियन तक इनमें कैफीन होता है, ठीक है। और इन ड्रिंक्स को मार्केट किया जाता है या इनकी मार्केटिंग की जाती है as an instant source of energy, ठीक है। जैसे कि आपने बहुत सारी ड्रिंक्स इस तरीके की सुनी होंगी, जैसे रेड बुल है, ठीक है, एनर्जी ड्रिंक है, और भी बहुत सारी आती है। तो वो इसको इस तरीके से मार्केट, मार्केटिंग करती है कि ये ड्रिंक्स पीने से क्या होगा, they are energy drink और आपको इससे इंस्टेंट सोर्स ऑफ एनर्जी जो है वो मिलेगी। मैन्युफैक्चरर्स ये क्लेम करते हैं कि जो combination of caffeine, taurine, glucuronolactone, vitamin और हर्बल सप्लीमेंट्स और शुगर और स्वीटनर्स हैं वो एनर्जी देते हैं। लेकिन एक स्टडी रिपोर्ट में ये सामने आया है कि जो एनर्जी का रश होता है, यानी कि एकदम से जो एनर्जी का लेवल बढ़ता है, जिसको एनर्जी ड्रिंक बोलते हैं, वो सिर्फ और सिर्फ शुगर की वजह से होती है। कैफीन का काम क्या है कि वो एनर्जी की एक फीलिंग देता है कि हाँ आपको एनर्जी आ रही है, that is the work of caffeine. तो एनर्जी कैफीन से नहीं आती है, एनर्जी सिर्फ शुगर से आती है। कैफीन एक उसकी फीलिंग ऑफ एनर्जी देता है। एनर्जी ड्रिंक्स जो है वो फॉल करती है under the category of proprietary foods in the prevention of food adulteration, that is PFA act of 1954। इस एक्ट को अमेंड किया गया 2009 में और उसमें ये इंश्योर या सुनिश्चित किया गया कि एनर्जी ड्रिंक्स में जो कैफीन की मात्रा है वो मैक्सिमम या उसकी जो कैप लिमिट है, जो अपर लिमिट है, वो 145 ppm तक ही होनी चाहिए, जो लिमिट कार्बोनेटेड बेवरेजेस के लिए फिक्स की गई थी। लेकिन इसके बाद जो रेड बुल, ये देखिए रेड बुल का नाम यहां पर आ गया, रेड बुल ने क्या करा, इस अमेंडमेंट पर स्टे लगवाने में वो कामयाब रहा 2010 में, और उसके बाद एनर्जी मार्क ड्रिंक की जो मार्केट है वो अनरेगुलेटेड बढ़ रही है, उसमें कोई भी ऐसा रेगुलेशन नहीं है। इसके बाद जो हमारा FSSAI है, that is the food safety and standards authority of India, ये करंटली एनर्जी ड्रिंक्स को लेकर रेगुलेशंस बना रहा है, ठीक है। इसके बाद अगर हम Pesticides की बात कर लें ह्यूमन ब्लड में, तो पेस्टिसाइड जो है वो कॉमनली यूज किए जाते हैं इंडिया में, but this comes at great cost to human health, लेकिन इसकी वजह से ह्यूमन हेल्थ को जो है काफी ज्यादा नुकसान हो रहा है, ठीक है। एक बार का यहां पर एग्जांपल दिया गया है कि पंजाब चार गांवों में से क्या किया गया कि 20 ब्लड सैंपल लिए गए, तो उनमें 15 तरीके के डिफरेंट Pesticides उनके ब्लड में पाए गए। तो आप इसे समझ सकते हैं कि कितना ज्यादा जो Pesticides वगैरह हैं वो हमारे ह्यूमन ब्लड तक भी पहुंच रहे हैं। इसके बाद अगर हम बात करते हैं कि ब्लड पेस्टिसाइड की टॉक्सिसिटी को टेस्ट कैसे करा जाए, तो इसमें क्या लिखा है कि all pesticides are tested to establish toxicity, ठीक है। टॉक्सिसिटी को एस्टैब्लिश करने के लिए हर पेस्टिसाइड को जो है वो टेस्ट किया जाता है। A dose necessary to produce a measurable harmful effect, it is usually established through test on mice, rats, rabbits and dogs, ठीक है। अब ह्यूमंस को तो दिया नहीं जाएगा इस तरह, इसलिए जो बेचारे चूहे वगैरह होते हैं वही इसका शिकार बनते हैं, ठीक है ना, इनके ऊपर ही इसका टेस्टिंग वगैरह की जाती है। उसके बाद ह्यूमंस के ऊपर क्या असर हो सकता है उसको रिजल्ट को एक्स्ट्रापोलेट किया जाता है और जो सेफ एक्सपोजर लेवल है उसको प्रेडिक्ट किया जाता है, उसका अनुमान लगाया जाता है, ठीक है।
Value commonly used to measure acute toxicity is LD50। इसका मतलब क्या है, a lethal dose in the short term, a subscript 50 indicate करता है dose is toxic enough to kill 50% of lab animals exposed to the chemical. यानी कि LD50 का मतलब है कि 50 लोगों को अगर ये टॉक्सिक ड्रग वगैरह जो भी है या जो टॉक्सिक केमिकल अगर वो इनको दिया जाएगा तो 50% जो एनिमल्स हैं वो वहां के मर सकते हैं, ठीक है। LD50 values जो है they are measured 0 onwards, ठीक है। Lower the LD50 the more acutely toxic the pesticide, यानी कि जितना ज्यादा ये LD50 की वैल्यू कम होगी उतना ज्यादा टॉक्सिक ये पेस्टिसाइड होगा, ठीक है। कंपैरिजन अगर हम करें तो DDT का कंपैरिजन अगर हम करते हैं most use in India up to the early 1980s with monocrotophos currently most use, ठीक है। तो DDT का जो LD, DDT का जो LD50 की वैल्यू है वो 113 मिलीग्राम पर केजी है, ठीक है। और मोनोक्रोटोफॉस की जो है that is 14 milligram पर KG, but never forget that lower LD value means higher acute toxicity. तो इससे क्या है कि टॉक्सिसिटी जो है वो इसमें ज्यादा है, ठीक है। Pesticides को अगर एक बार इंजेस्ट किया जाता है, मतलब अगर वो बॉडी में आ जाता है, मतलब उसको बॉडी के अंदर अगर, अ, किसी तरीके से पहुंचा जाए तो वो बॉडी में क्या होगा, बॉडी के जो फैट है उसमें एक्यूमुलेट हो जाएगा या इकट्ठा हो जाएगा और फिर वो बॉडी में ही पास होता रहेगा। ऑर्गेनोक्लोरीन Pesticides फॉर इंस्टेंस जो है वो बॉडी फैट में और ब्लड लिपिड्स में क्या होता है, एक्यूमुलेट हो जाता है, इकट्ठा हो जाता है। और इस तरीके के जो फैट सॉल्यूबल केमिकल्स हैं वो बॉडी में बहुत सालों तक जो है वो बने रहते हैं, ये बॉडी से इतनी जल्दी बाहर नहीं निकलते, ठीक है। इसके बाद हम यहाँ पर कुछ डिजीजेस देख लेंगे जो Environmental Degradation की वजह से हो रही हैं, ठीक है। सबसे पहली डिजीज जो है that is Minamata disease, ठीक है। हमने एक मिनामाता कन्वेंशन भी जो है अपने पिछले चैप्टर में पढ़ी थी। तो Minamata disease जो है वो फर्स्ट डिस्कवर हुई थी in the city of Minamata in Kumamoto prefecture in Japan in 1956। किसकी वजह से हुई थी? मिथाइल Mercury के रिलीज होने की वजह से हुई थी in the industrial waste water from the Chisso corporation chemical factory, ठीक है। एक फैक्ट्री थी केमिकल फैक्ट्री चिसो कॉर्पोरेशन, उसका जो इंडस्ट्रियल एफ्लुएंट या जो वेस्ट वाटर था उसके रिलीज होने की वजह से मिथाइल Mercury पानी में आ रहा था। और ये 1932 से लेकर 1968 तक इस तरीके का जो, अ, वेस्ट वाटर का रिलीज हो रहा था वो होता रहा। इसको जो है चिसो Minamata disease भी बोला जाता है। एक न्यूरोलॉजिकल सिंड्रोम है caused by severe Mercury poisoning, ठीक है। सिम्टम्स में क्या है इसके, अटैक्सिया होता है। अटैक्सिया में बेसिकली क्या है कि आपकी बॉडी में जो है कोऑर्डिनेशन की कमी आ जाती है। जैसे कि आपने किसी अल्कोहलिक पर्सन को देखा होगा, ठीक है, वो ढंग से बोल नहीं पाता, ढंग से चल नहीं पाता, तो that kind of thing happens in this ataxia, ठीक है। आपके हैंड्स और फीट यानी कि हाथ और पांव में नंबनेस यानी कि सुन्नपन जो है वो आ जाएगा, मसल में वीकनेस हो जाएगी, है ना, जो मांसपेशियां हैं उनमें कमजोरी आ जाएगी, फील्ड ऑफ विजन जो है वो कम हो जाएगा, और हियरिंग और स्पीच यानी कि बोलने और सुनने की क्षमता में भी डैमेज हो सकता है। एक्सट्रीम केसेस की अगर हम बात करें तो इंसेनिटी यानी कि पागलपन, पैरालिसिस, कोमा या डेथ तक भी हो सकती है सिम्टम्स आने के कुछ हफ्तों के भीतर ही, ठीक है। और अगर इस डिजीज के कॉन्जेनिटल फॉर्म की हम बात करते हैं, कंजेनिटल फॉर्म का मतलब होता है जो बच्चे के पैदा होने के समय से ही होती है। इसकी वजह से क्या है कि जो मदर का वोम्ब होता है, वोम्ब मतलब जो गर्भ होता है उसमें जो फीटस होता है, ठीक है, फीटस को भी इससे इफेक्ट होता है, ठीक। ये जो हाईली टॉक्सिक केमिकल है ये बायो एक्यूमुलेट करता है शेल फिश में और fish in the Minamata Bay and the Shiranui Sea, which when eaten by the local populace resulted in mercury poisoning. तो बेसिकली पानी में था तो पानी की वजह से ये फिश में आया, ठीक है, जो मिनामाता बे या फिर शिरानुई सी है वहां की फिशेस में आया, और उन फिशेस को जब लोकल पॉपुलेशन ने खाया तो उनमें भी इस तरीके की Mercury पॉइजनिंग हो गई, ठीक है। While cat, dog, pig and human deaths continued over more than 30 years, the government and company did little to prevent the pollution. और 30 साल तक लगभग जो है ये मतलब जानवर भी मरते रहे, ह्यूमंस की भी डेथ होती रही, लेकिन गवर्नमेंट ने और जो ये कंपनी थी चिसो कॉर्पोरेशन, इन्होंने बहुत ज्यादा कुछ नहीं करा इस पॉल्यूशन को प्रिवेंट करने के लिए, ठीक है। इसके बाद अगली डिजीज यहां पर दी गई है that is Yokkaichi asthma. ये क्या है, कहां पर हुई? पहली बात तो यह है डिजीज जो है जनरली इन डिजीज के नाम उस तरीके से है जहां पर ये पहली बार हुई है, ठीक है। एक सिटी थी योकाइची की, that is in the Mie prefecture Japan, between 1960 और 1972 में हुई है। पेट्रोलियम और क्रूड ऑयल के जलाने से large quantities of sulphur oxide जो है वो रिलीज हुआ, ठीक है, और इसकी वजह से सीवियर स्मोक हुआ, जिससे severe cases of chronic obstructive pulmonary disease, यानी कि आपके लंग संबंधी जो डिजीजेस है, है ना, फेफड़े संबंधी जो बीमारी है वो हुई, क्रोनिक ब्रोंकाइटिस हुआ, पल्मोनरी Emphysema या फिर ब्रोंकाइल अस्थमा जो हुआ वो लोकल इनहेबिटेंट्स यानी कि जो वहां के लोग थे उनके बीच में ये सारी बीमारियां हुई, ठीक है। इसके बाद अगली बीमारी की बात है that is known as Itai Itai disease. ये किसकी वजह से हुई है? देखिए Itai-itai disease was the documented case of mass cadmium poisoning. तो ये कैडमियम की वजह से हुई है in the Toyama prefecture Japan starting around 1912। Cadmium poisoning की वजह से क्या होता है कि जो हमारी बोन्स हैं और वो क्या हो जाती हैं, सॉफ्ट हो जाती हैं, और किडनी फेलियर भी इससे हो सकता है। कैडमियम जो है वो रिलीज हुआ into the rivers by the mining companies in the mountains, ठीक है, वहां की जो माइनिंग कंपनीज थी माउंटेन्स में, उन्होंने जो है कैडमियम को रिलीज किया, तो उसकी वजह से ये कैडमियम पानी वगैरह में आ गया, और माइनिंग कंपनीज जो है वो सक्सेसफुली उनको स्यू किया गया था इस डैमेज के लिए, मतलब उनके ऊपर कार्रवाई वगैरह जो है वो प्रॉपर इसमें हुई थी। इसके बाद अगर हम अगली बीमारी की बात कर लें तो that is your Blue baby syndrome. ये क्या था? It is believed to be caused by high nitrate contamination, ठीक है, ग्राउंड वाटर में ज्यादा नाइट्रेट के कंटेमिनेशन होने की वजह से ये बीमारी हुई, जिससे oxygen carrying capacity of the haemoglobin जो है वो क्या हो गई, कम हो गई, और बच्चों में स्पेसिफिकली ये हुआ था और जिसकी वजह से उनकी डेथ हो गई, ठीक है। ग्राउंड वाटर में अब ये नाइट्रेट का कंटेमिनेशन आया कहां से? जो लीचिंग की प्रोसेस होती है उसके थ्रू इसमें नाइट्रेट आया, ठीक है, और नाइट्रेट जनरली फर्टिलाइजर वगैरह से आया, ठीक है, जो एग्रीकल्चर लैंड्स में फर्टिलाइजर वगैरह यूज होती थी वहां से नाइट्रेट आया और वो नाइट्रेट जो है ग्राउंड वाटर में पहुंच गया through the process of leaching. और ये जो है कुछ और तरीके के पेस्टिसाइड जैसे कि DDT या पीसीबीज है उनसे भी रिलेटेड हो सकता है, जिससे कुछ इकोटॉक्सिकोलॉजिकल प्रॉब्लम्स हुई है in the food chain of living organisms, जिससे कि बीओडी जो बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड है वो बढ़ी और इससे एक्वेटिक एनिमल्स भी जो है वो कुछ मरे हैं, ठीक है।
इसके बाद एक अगली बीमारी दी गई है that is your Pneumoconiosis. ये क्या है? ये कोल की वजह से हुई है। जो कोल माइनर्स वगैरह हैं, यानी कि जो कोयले की खदान वगैरह में काम करते हैं, उनको एक फ्रीक्वेंटली बीमारी होती है that is known as black lung disease, ठीक है, जिसको Pneumoconiosis भी बोला जाता है। और ये कोल डस्ट के डिपॉजिट होने की वजह से, जब लंग्स वगैरह में कोल डिपॉजिट अगर जो है वो हो जाता है, किसके, जो कोल माइनर्स वगैरह हैं, ठीक है, उसकी वजह से ब्लैक लंग डिजीज इनको होता है। इसके बाद एक बीमारी है that is Asbestosis. Asbestosis जो है उन वर्कर्स में जो एस्बेस्टोस की इंडस्ट्री में काम करते हैं उनको भी लंग डिजीज होती है, जिसको बोला जाता है Asbestosis. इसके बाद एक बीमारी है that is Silicosis. ये किसको होती है? डिपॉजिट ऑफ सिलिका। सिलिका मतलब जो सैंड वगैरह होती है, ठीक है, जो सिलिका इंडस्ट्रीज में या सैंड ब्लास्टिंग साइट्स में जो भी वर्कर वगैरह काम करते हैं उनको भी एक तरीके की लंग डिजीज ही होती है। तो ये तीनों डिजीज के नाम याद रखिएगा, Pneumoconiosis, Asbestosis और Silicosis, ये तीनों के तीनों क्या है, ये लंग डिजीज ही है, ठीक है। इसके बाद जो अगली यहाँ पर डिजीज दी गई है उसका नाम है Emphysema. ये क्या होता है कि जो हमारे लंग्स की सेंसिटिव टिश्यूज होते हैं उनका ब्रेकडाउन हो जाता है, ठीक है, और किसकी वजह से होता है? एयर पॉल्यूशन की वजह से होता है, या फिर जो स्मोक ऑफ सिगरेट है, ठीक है, स्मोकिंग की वजह से भी जो है वो लंग्स की सेंसिटिव टिश्यूज का ब्रेकडाउन होता है, जिसको बोला जाता है Emphysema. और एक बार अगर ये डिजीज हो जाती है तो लंग्स जो है वो प्रॉपरली कॉन्ट्रैक्ट और एक्सपेंड नहीं कर सकते, और इससे फिर बेसिकली जो है सांस वगैरह लेने में प्रॉब्लम आती है। इसके बाद जो लास्ट यहां पर एक डिजीज दी गई है that is your sick building disease, ठीक है, या Sick Building Syndrome जिसको बोला जाता है। ये क्या है? ये एक कॉम्बिनेशन ऑफ एलिमेंट्स है associated with an individual's place of work और रेसिडेंस, यानी कि जहां पर भी कोई इंडिविजुअल रह रहा है या काम कर रहा है उससे संबंधित कुछ बीमारियां हैं ये, ठीक है, कॉम्बिनेशन ऑफ एलिमेंट्स है। Most of the sick building syndrome is related to poor indoor air quality, ठीक है, जहां पर भी इंडोर एयर क्वालिटी पुअर है वहां पर बेसिकली इस तरीके की जो Sick Building Syndrome है वो देखने को मिलता है, ठीक। Sick building causes are frequently pinned down to flaws in the heating, ventilation and air conditioning systems, यानी कि किसी भी रूम में या किसी भी बिल्डिंग में अगर प्रॉपर हीटिंग, वेंटिलेशन और एयर कंडीशनिंग अगर नहीं है तो वहां पर इस तरीके की जो है Sick Building Syndrome हो सकता है, ठीक है। कुछ अदर कॉजेज जो है जो इस जिसकी वजह से ये Sick Building Syndrome हो सकता है वो क्या है कि कुछ कंटेमिनेंट्स जो कि out gassing of some types of building material, जैसे कि कुछ बिल्डिंग मटेरियल्स हैं, वोलेटाइल ऑर्गेनिक कंपाउंड्स हैं, moulds, improper exhaust ventilation of ozone, light industrial chemicals use किए जा रहे हैं जो, या फिर adequate lack of adequate fresh air intake, air filtration, यानी कि अगर कमरे में आपकी जो है एयर फिल्ट्रेशन प्रॉपर नहीं है या फ्रेश एयर प्रॉपर नहीं आ रही है तो उसकी वजह से भी कुछ बीमारियां जो है वो हो सकती है, जिनको Sick Building Syndrome का नाम यहां पर दिया जा रहा है, ठीक है। तो I hope कि आप लोगों को इस कोर्स में काफी कुछ सीखने को मिला होगा। हमने अपनी तरफ से पूरी इसमें मेहनत की है, पूरी कोशिश की है कि आप लोगों के लिए ये कोर्स जो है वो काफी अच्छा रहे। तो फिर से मैं आप लोगों से एक बार गुजारिश करूंगा कि जो लोग इस कोर्स को पूरा देख रहे हैं, जिन्होंने पूरा का पूरा कोर्स देखा है, जो लास्ट वीडियो तक भी देख रहे हैं, प्लीज़ वो कोर्स को रेटिंग ज़रूर दें और अपना जो फीडबैक है, जो जेन्युइन फीडबैक है, वो आप प्लीज़ हमें ज़रूर दें। चाहे मतलब कुछ चीज़ आपको पसंद आई या पसंद नहीं आई, किसी चीज़ में आप चाहते हैं कि आगे आने वाले समय में हमारे जो और कोर्सेज हैं उनमें कुछ भी चीज़ का तरीका बदला जाए, है ना, किसी भी तरीके का तरीका हो सकता है कि कंटेंट में कुछ आप चेंजेस चाहते हैं, पढ़ाने के तरीके में आप कुछ चेंजेस चाहते हैं, जो भी चाहते हैं, जो भी आपका फीडबैक है वो आप नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर दीजिएगा, या फिर आप हमें मेल के जरिए या फिर हमारा जो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स है, हमारा टेलीग्राम का चैनल है, उसके जरिए अपने फीडबैक्स ज़रूर दीजिएगा, सो that कि आगे आने वाले कोर्सेज में जो है हम वो जो आपके फीडबैक्स होंगे उनको ध्यान में रखते हुए जो भी चेंजेस आप बताएंगे, सजेस्ट करेंगे और जो भी चेंजेस पॉसिबल हो सकेंगे हमारी तरफ से हम उनको ज़रूर इंक्लूड करेंगे। ठीक है, तो ये कोर्स यहीं पर इसी के साथ कंप्लीट होता है। अब अगले किसी कोर्स में जो है हम फिर से मिलेंगे। इस कोर्स में तो साथ हमारा इतना ही था, आगे आने वाले किसी और कोर्सेज में आप लोगों से ज़रूर मुलाकात होगी। तब तक के लिए आप लोग बिल्कुल अपना जो है ध्यान लगाए रखिए, पढ़ाई ज़रूर करते रहिए और कोई भी डाउट अगर आपको होता है तो वो आप हमसे ज़रूर पूछ सकते हैं। तो ये कोर्स यहाँ पर इसी के साथ कंप्लीट हो रहा है। अगर आपको कंटेंट रिलेटेड कोई भी डाउट है तो आप हमारे टेलीग्राम का जो ग्रुप है OOkul GS UPSC discussion forum, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या फिर आप इसको टेलीग्राम में सर्च भी कर सकते हैं। इसमें आप अपने जो भी डाउट्स वगैरह हैं वो हमसे पूछ सकते हैं। फुल कोर्स वेबसाइट पर दिया गया है जिसका लिंक भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सारे के सारे वीडियोस एड फ्री तौर पे मिल जाएंगे, पीडीएफ नोट्स आपको वहां पर मिल जाएंगे। तो वो आप इस कोर्स के जो लिंक है नीचे डिस्क्रिप्शन में जो वीडियो का लिंक दिया है उसके थ्रू जाके एनरोल कर सकते हैं। अगर कोर्स को एक्सेस करने में या कोर्स को परचेस करने में आपको कोई भी टेक्निकल क्वेरी आती है तो आप हमसे व्हाट्सएप के थ्रू इस नंबर पर या फिर हमारी OOkul हेल्प डेस्क की जो ईमेल आईडी है that is support at the rate OOkul dot C O, उस पर भी हमसे बात कर सकते हैं। बाकी हमसे ज़्यादा जुड़ने के लिए आप हमें फेसबुक पे, इंस्टाग्राम पे, लिंक्डइन पे और ट्विटर पर भी फॉलो कर सकते हैं। तो ये कोर्स इसी के साथ यहाँ पर कंप्लीट होता है। आगे आने वाले किसी और कोर्स में बहुत जल्द आप लोगों से फिर से मुलाकात होगी। हम चाहते हैं कि आपका और हमारा साथ जो है वो लंबे समय तक बना रहे, तो इसलिए अपने जो भी स्टार रेटिंग आप देना चाहें कि फाइव में से आप इस कोर्स को कितना रेट करेंगे वो ज़रूर बताइएगा, और अपने जो जेन्युइन फीडबैक्स हैं वो भी हमें बताना ना भूलिएगा। तो चलिए मिलेंगे किसी और कोर्स में, तब तक के लिए अपना बहुत बहुत ध्यान रखिएगा। Please please do take care of yourself. Thank you, have a nice day, bye bye, जय हिंद।